हेलो फ्रेंड्स, आशा है आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ shimla mirch की चटनी। shimla mirch की चटनी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसे मैंने रोस्ट करके बनाया है, साथ में कुछ और ingredients डाले हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें। इससे आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर कोकोनट ऑयल लिया है, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। इसमें डाल देते हैं उड़द की दाल। उड़द की दाल के साथ हम इसमें डालेंगे ढेर सारा लहसुन और थोड़ी सी लाल मिर्च, सूखी हुई लाल मिर्च लिया है मैंने यहाँ पर। इस चटनी में मैंने हरी मिर्च भी लिया है, आप चाहे तो लाल मिर्च स्किप कर सकते हैं। इन तीनों ingredients को गोल्डन होने तक फ्राई करना है। फ्लेम को लो से मीडियम पे रखिए और इसे गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। अभी आप देख सकते हैं उड़द की दाल का कलर चेंज हुआ है। ये चटनी बेहद स्वादिष्ट बनती है और इसे आप roti राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। इसे आप बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं और 5 से 6 दिन तक आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तैयार हो गया है। इसे हम एक साइड में रख देंगे जब तक ये ठंडा होता है। हम दूसरे प्रिपरेशंस कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने शिमला मिर्च, एक टमाटर और कुछ हरी मिर्च लिया है। इन सबको हमें रोस्ट करना है। आप इसके लिए एक जाली ले सकते हैं, उसके ऊपर सारे ingredients को रख दीजिए और इसे रोस्ट कर लें, या फिर आप इसे फोर्क की सहायता से भी रोस्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर कर रही हूँ। इसे अच्छे से घुमा घुमा कर चारों तरफ से हमें रोस्ट करना है। ये चटनी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, आप इसे ज़रूर बनाइए। इस चटनी को आप इडली डोसा के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसे घुमा घुमा कर रोस्ट करना है, आप देख सकते हैं ये अच्छे से रोस्ट हो चुका है। बिल्कुल इसी प्रकार से आपको इसे रोस्ट करना है।
आपके पास कोई फोर्क हो तो आप उसको शिमला मिर्च में इस प्रकार से लगा दीजिए। टमाटर में भी आप इसी प्रकार से लगा के रोस्ट कर सकते हैं। इसे हम एक साइड में रख देते हैं। जो हमने जाली पर रखा हुआ था हरी मिर्च, वो तैयार हो गया है। टमाटर और शिमला मिर्ची थोड़ी देर और रोस्ट होगा। सारे चीज़ों को हमने ठंडा होने के लिए रखना है। इसके बाद हम इसे पील कर देंगे। टमाटर को आप आसानी से स्किन निकाल सकते हैं। शिमला मिर्च को हम हाथ से नहीं निकाल सकते, इसलिए किसी चाकू की मदद से इसे ऊपर से खुरच देंगे। ऊपर का ये जला हुआ पार्ट जो है वो हम ज़्यादा नहीं रखेंगे, क्योंकि उससे चटनी थोड़ी सी कड़वी हो जाती है। इसे चारों तरफ से निकाल देंगे और इसे कट करके इसके अंदर के बीज को भी हम निकाल देंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसे कट कर लिया है, बीज को निकाल दिया है। दोनों शिमला मिर्च को हम इसी प्रकार से बीज निकाल देंगे। शिमला मिर्च के बीजों को मैंने निकाल दिया है। अब तक हमारा लहसुन और दाल वाला जो फ्राई करके रखा हुआ था वो भी ठंडा हो चुका होगा। इसे हम एक जार में डाल के ग्राइंड करेंगे। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है। टमाटर को मैंने 2-3 टुकड़ों में काटा है, उसको जार में डाल दिया। शिमला मिर्च भी जार में डाल देंगे। साथ ही हम डाल देंगे हरी मिर्च। अब हम इसमें डालेंगे दाल और लहसुन। उसके बाद मैंने यहाँ पर पिंक Salt लिया है और इसे हमने ग्राइंड कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया, कितना सुंदर लग रहा है। इसे शिफ्ट कर लेते हैं। अब हम इसमें tadka डालेंगे। तड़के के लिए मैंने नारियल का तेल लिया है, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। इसमें राई डाला है और लाल मिर्च डाला है। tadka तैयार कर लेंगे और चटनी के ऊपर डाल देंगे। tadka हमारा तैयार हो चुका है, इसे हम चटनी के ऊपर डाल देते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही डिलीशियस shimla mirch की चटनी बनके तैयार है। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में।
रेसिपी की ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप चेक करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स। तो फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you so much for watching this video.